Welcome to early classes. हम लोग जो है SSC GD के लिए maths पढ़ रहे थे, जिसमें SSC CGL CHSL में प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चंस आए हैं उनके बेसिस पर ये समझने की कोशिश कर रहे हैं, या जीडी में पीछे जो भी क्वेश्चंस आते हैं उनके बेसिस पर समझने की कोशिश कर रहे हैं कैसे क्वेश्चन का ट्रेंड चल रहा है। उन्हीं क्वेश्चन को जो रिपीटेड क्वेश्चन है उन्हीं को करने की कोशिश कर रहे हैं। उसी में ये आपकी नेक्स्ट वीडियो होने वाली है, फिफ्थ percentage की फिफ्थ वीडियो है। जो लोग पहली बार देख रहे हैं प्ले लिस्ट में जा कर के चार वीडियो मैंने और अपलोड कर रखी हैं जो क्वेश्चन अभी तक पूछे गए हैं। ये पांचवी वीडियो है और आपको कॉन्सेप्ट वाइज सारी चीज़ें बताई जा रही हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। जो लोग वीडियो पर नए हैं प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। आपके स्क्रीन पर लगा हुआ है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करें। मैं भी बताता हूँ आपको, इसको मैं लॉजिकल और ट्रिक दोनों तरीके से बताता हूँ। एक चिड़ियाघर में कुछ चूहे और कुछ कबूतर हैं। हम्म, अगर सिर गिने जाते हैं तो बताया दो सौ अस्सी हैं, और पर अगर जो पैर गिने जाते हैं, आ, पैर गिने जाए तो कितने हैं? आठ सौ बीस हैं। कबूतरों की संख्या बताइए। ठीक है, आप ये ध्यान समझ लें, एक कोई चिड़ियाघर है <clears throat> जहाँ चूहे और कबूतर दोनों हैं। तो कबूतर मान लो जो भी एक प्लेस रहे रहता है, ऐसे क्वेश्चन करने के लिए आपको ये समझना होगा ये कोई प्लेस था अगर जो उस प्लेस में हमने दोनों चीज़ें हमको देखनी है। ठीक है, मान लेते हैं वहाँ कुछ दो पैर वाले एनिमल्स होंगे और कुछ चार पैर वाले होंगे, समझ गए। <clears throat> अब लेकिन है क्या, हमको नहीं मालूम कितने वहाँ दो पैर वाले हैं कितने चार पैर वाले, लेकिन ये ज़रूर बताया कि दो सौ अस्सी सिर हैं। तो चाहे दो पैर वाले जंतु हो चाहे चार पैर वाले हों, उनके सर तो एक ही होगा ना, कि किसी के चार हो जाए नहीं ना, तो दो ही दो सौ अस्सी ही सर होंगे। अगर जब हम ये मान लें कि वहाँ सारे जितने जंतु थे वो चार पैर वाले थे, तो उनके पैर कितने हो जाएंगे, तो चार से मल्टीप्लाई करना होगा हमको ना। तो हम ये देख लेंगे फोर जीरो और चार अट्ठे बत्तीस के दो हासिल लगा तीन, चार दूनी आठ, तीन ग्यारह। हम ये जान पाएंगे कि ग्यारह सौ बीस पैर होने चाहिए थे अगर जो सारे वहाँ चार पैर वाले जंतु थे। लेकिन एक्चुअल में उसने जो बताया काउंट करके तो बता रहा केवल आठ सौ बीस ही पैर हैं भैया। कितने हैं? आठ सौ बीस। लेकिन ये ग्यारह सौ बीस कौन से आए थे? जब हमने ये माना कि सभी के चार चार पैर वाले, यानी सभी चार पैर वाले ही जंतु थे। तो हुआ क्या, इसमें हमने जब देखा तो तीन सौ जो हैं पैर ज़्यादा आ गए। ये क्यों आ गए? क्योंकि ये जो भैया दो पैर वाले थे, मैंने इनके भी चार पैर लगा दिए। हमने माना ना, एक्स वाई जेड से ने ऐसे डायरेक्ट बताए हैं। तो आप ये समझ लीजिए जो दो पैर वाले थे उनको भी मैंने चार पैर वाले मान लिए, यानी दो पैरों वालों की वजह से इतने जो पैर ज़्यादा आ गए। तो कितने पैर ज़्यादा आ गए उसको हम डिवाइड कर दें कितने लोगों के, तो हम ये देखें एक सौ पचास, यानी जो एक सौ पचास लोगों के पैर हैं वो ज़्यादा आ गए। ठीक है, वो ये कौन से जंतु थे? ये दो क-, दो पैर वाले यानी कबूतर। आपका ऑप्शन नंबर कौन सा आ गया? पहला ऑप्शन हो गया। क्लियर हो चुका है कि नहीं?
आप जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आता है इस बात को समझें, कुछ नहीं करना है, आपको वहाँ दिया होगा कि भैया कुछ वहाँ दो पैर वाले जंतु हैं, कुछ चार पैर वाले, ऐसे नहीं बताएगा तो नाम बता देगा कि भाई कुछ लोमड़ी हैं, कुछ खरगोश हैं, ऐसे जो भी बताएगा, या आदमी है तो पैरों की संख्या और सिरों की संख्या बता देगा। तो जितने सिर होंगे आप ये समझ लीजिए सभी के चार पैर वाले जंतु हैं, तो उनको चार से मल्टीप्लाई कर दिया, एक्चुअल का जो दिया होगा उससे सब्ट्रैक्ट कर देना, डिफरेंस आ जाएगा, दो से डिवाइड कर दोगे तो उससे क्या पता चल जाएगा, दो पैर वाले जंतु आपको पता चल जाएंगे, जैसा कि इसमें किया मैंने। समझ आ चुका होगा कॉन्सेप्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन आपके पीछे SSC के पेपरों में पूछे हुए क्वेश्चंस हैं, आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ये नेक्स्ट क्वेश्चन अगले नेक्स्ट टाइप का है, आप इसको समझने की कोशिश करें, ठीक है। एक ठेकेदार के पास कुछ लंबाई का एक तार है, हम्म, कुछ लंबाई का एक तार है, दस परसेंट बता रहा तार चोरी हो जाता है, और दस परसेंट तार चोरी हो जाता है तो बचे हुए तार में से बता रहा सत्तर परसेंट बेच देता है। मान लेते हैं, इसको समझिएगा, बहुत आसान से है, इसको समझिएगा कैसे करना है। मान लेते हैं ये एक्स मीटर लंबा तार था, ऐसे समझिएगा, शुरुआत में एक्स मीटर था, इसने कहा दस परसेंट चोरी हो गया, यानी इसका जो दस परसेंट चोरी हो जाएगा इसमें से कितना बचा रह जाएगा, नब्बे परसेंट बचा रह जाएगा। मैं अभी कॉन्सेप्ट बिल्डअप कर रहा हूँ, इसको समझना ये आप लोगों को आता होगा, लेकिन इसी टाइप का एक आगे क्वेश्चन मिलेगा आपको जो काफ़ी टिपिकल होने वाला है। उसमें percentage बजाय मैंने वैल्यू यूज की है, इस वजह से यहाँ मैं कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, आगे पूरा सॉल्यूशन बताऊँगा। दस परसेंट तार चोरी हो गया, बचा कितना, नाइन्टी परसेंट। अब ये जो बचा है इसमें से भी उसने कहा कि मैंने सत्तर परसेंट बेच दिया, और सत्तर परसेंट बेच दिया होगा तो कितना बचा होगा, इसका सत्तर परसेंट बेच दिया तो इसी का कितना बचा, तीस परसेंट बचा कि नहीं बचा भैया, इसी का तीस परसेंट बच गया। भाई पूरा ये जो था इसका सत्तर परसेंट बेच दिया तो तीस परसेंट, तीस परसेंट मतलब तीस बटे सौ। और ये बता रखा है किसके इक्वल होगा, क्योंकि उसके पास भी एक्चुअल में आठ सौ दस मीटर ही बचा हुआ है, ठीक है, अभी भी बचा हुआ है। अब सॉल्व कर लेते हैं, देखते हैं। तो आप देखेंगे ये डबल जीरो कैंसिल आउट कर दें, कैंसिल आउट कर दिया, और नौ को तीन से मल्टीप्लाई करें, नौ तीन सत्ताईस, और सत्ताईस को अगर जो आप सत्ताईस को अगर आप इक्यासी से काटेंगे, सत्ताईस तीन इक्यासी, ये जीरो आ गया, यानी x is equal to देखेंगे इस पर दो जीरो और लगा देंगे, तो थर्टी पर दो जीरो और लगा दीजिए, कितना आया तीन हज़ार। तो आप आपका आंसर कौन सा आ गया, पहला ऑप्शन आ गया। क्लियर है। तो शुरुआत में तार की लंबाई कितनी थी, तीन हज़ार मीटर थी। इस, इस कॉन्सेप्ट को आप समझ चुके होंगे। अब इसी पर मैंने एक और क्वेश्चन दिया है, वो थोड़ा सा टिपिकल है, हालांकि उसमें कॉन्सेप्ट लगा है, टिपिकल कुछ नहीं कह सकते, कॉन्सेप्चुअल है, जिससे इस कॉन्सेप्ट को समझना। वहाँ percentage बजाय मैंने वैल्यू का थोड़ा सा यूज करके बताया क्वेश्चन। चलिए देखते हैं क्या है उस क्वेश्चन को, देखते हैं।
आप लोग ट्राई करेंगे इसको, ठीक है। ये आपकी स्क्रीन पर आ गया क्वेश्चन, अब आप इसको ट्राई करें, ठीक है। आपको ट्राई करना ही चाहिए, ठीक है। ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। एक आदमी अपनी आय का पाँच प्रतिशत परिवहन पर खर्च करता है। फिर से इसमें भी वही पूछा गया उसकी आय ज्ञात करो। हमने कहा उसकी आय अगर जो हम एक्स मान लेते तो क्या होता, तो पाँच परसेंट उसने खर्चा कर दिया तो कितना बचा होगा, नाइन्टी फाइव परसेंट बचा होगा कि नहीं, इसका नाइन्टी फाइव परसेंट बचा होगा, क्योंकि एक्स जो भी वैल्यू थी यानी जो भी वैल्यू था उसका पाँच परसेंट खर्चा कर दिया परिवहन पर, तो नाइन्टी फाइव परसेंट बचा रह गया। अब आगे क्या हुआ, आगे ये कह रहा है कि बचे हुई आय का भी बीस परसेंट खाने पर खर्चा कर देता है। अब ये जो बचा था अब इसका बीस परसेंट खर्चा कर दिया, यानी इसका खर्चा कर दिया बीस परसेंट, तो बचेगा कितना, अब अस्सी परसेंट बचेगा कि नहीं, अब इसका अस्सी परसेंट बचा रह गया। इस बात को समझिए। और फिर कह रहा है एक सौ बीस रुपये दान में देता है, ये वैल्यू समझनी है। अब वैल्यू percentage में अभी तक निकालते थे, अब दान में देने लगा। अब क्या करोगे, ये जो भी रुपया था इसमें से कहा है, ऐसे समझिएगा, इसका percentage नहीं निकाल सकते। अब इसने कहा है ये जो भी रुपया था इसमें से मैंने एक सौ बीस रुपये दान में दे दिए, ऐसे यानी माइनस कर दिया और दे दिए, तो अब इज इक्वल टू कितना बच जाएगा, चौदह सौ। इस बात को समझना था आपको। अभी भी कितना बचा रहेगा, चौदह सौ रुपये उसके पास बचा रहेगा। ये कॉन्सेप्ट बताना था आपको। अब इसको आप सॉल्व कर सकते हैं, तो सॉल्व किया जाए, बीस को काट देंगे, बीस चौके अस्सी और बीस पंचे सौ, ठीक, पाँच का नम पाँच, पाँच से इसको काट देंगे उन्नीस, ठीक, तो x जो है ये इंटू कितना बचेगा, उन्नीस बटे इसको चार से काट सकते हैं, चार का नम चार, चार पच्चीस सौ, तो कितना बचा उन्नीस बटे पच्चीस, और ये माइनस का वन ट्वेंटी उधर क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा पंद्रह सौ बीस हो जाएगा। चौदह सौ में एक सौ बीस जुड़ेगा तो पंद्रह सौ बीस हो जाएगा। अब इसको काट दिया जाए, उन्नीस से देखो कट रहा है, उन्नीस अट्ठे एक सौ बावन अस्सी, तो x is equal to कितना हो जाएगा, अगर अस्सी से मल्टीप्लाई किया जाए पच्चीस अट्ठे दो सौ, ठीक, यानी उसकी आय कितनी आ गई दो हज़ार रुपये। स्टार्टिंग में उसकी आय कितनी थी दो हज़ार। आपका पहला ऑप्शन इसका भी सही है। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। अगर जो कभी भी कोई दान में देता है तो उसको आप वैल्यू में सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये कॉन्सेप्ट है आपका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हालांकि मैंने उन कुछ क्वेश्चनों को कराया भी है और कुछ अलग टाइप के भी हैं आपके प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। चलिए देखते हैं। अब ये देखिए, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इन क्वेश्चन को आप देखें और ट्राई करें। किसी शहर की जनसंख्या छः हज़ार है, कोई एक शहर है उसकी जनसंख्या बता रहा छः हज़ार है, ठीक है, और छः हज़ार है, उसमें एक साल में जनसंख्या बताया है कि पैंसठ सौ हो जाती है। कितनी हो जाती है? पैंसठ सौ हो जाती है। एक साल में जनसंख्या बढ़ करके पैंसठ सौ हो जा रही है, इतनी हो जा रही है। तो यानी एक साल की जनसंख्या में वृद्धि कितनी हुई? पाँच सौ हो गई। ये जो पाँच सौ हुई जनसंख्या में वृद्धि, उसमें कहा है कि शहर की जनसंख्या में दो लोग एक साथ में वृद्धि कर रहे हैं, कुछ मेल में percentage वृद्धि हो रही है, कुछ फीमेल में हो रही है। मेल में कितने? पाँच परसेंट की दर से हो रही है और फीमेल में नौ परसेंट की दर से हो रही है। और जनसंख्या कितनी बढ़ गई है? पाँच सौ बढ़ गई है। ठीक, पाँच सौ जनसंख्या बढ़ी है एक साल में, पाँच सौ जनसंख्या बढ़ी है। बस आपको ये जानना है। अब ये बताओ, मेल में पाँच परसेंट की दर से बढ़ी, अगर कोई एक सिंगल percentage दिया होता तो आप आसानी से एलिगेशन लगा के सॉल्व कर सकते थे, लेकिन यहाँ आप एलिगेशन नहीं लगा सकते, यहाँ आपको समझना होगा। ठीक है, आपको ऐसा करना होगा, ये मान लेते हैं कि एक वैल्यू से बढ़ रहा है, फीमेल भी आप ये मान लें कि पाँच परसेंट की दर से बढ़ रही थी, फीमेल भी पाँच परसेंट की दर से बढ़ रही थी। अगर जो दोनों मेल और फीमेल दोनों पाँच परसेंट की दर से बढ़ रहे होते, समझना, दोनों मेल और फीमेल दोनों पाँच परसेंट की दर से बढ़ रहे होते तो एक साल में जनसंख्या कितनी बढ़ जाती, इसका पाँच परसेंट निकाल दीजिए तो कितना आ जाए, पाँच छक्का तीस, यानी तीन सौ जनसंख्या ज़्यादा बढ़ी होती। लेकिन एक्चुअल में हुआ कितना है, ये हुआ है कि इसमें जनसंख्या बढ़ी है पाँच सौ, तो ज़्यादा कितनी हो गई, दो सौ। दो सौ जनसंख्या और अभी भी ज़्यादा है। क्यों ज़्यादा है? क्योंकि मैंने इसका नाइन परसेंट का केवल पाँच परसेंट लिया था, यानी अभी चार परसेंट बाकी था, और ये चार परसेंट दो हज़ार के दो सौ के इक्वल होगा कि नहीं होगा? ये बात को समझना। पाँच परसेंट की दर से मैंने मेल और फीमेल बढ़ा दिया, तो अभी भी जो जनसंख्या दो सौ अधिक रह गई वो किसका, फीमेल एक्स्ट्रा बढ़ी ना, कितना, चार परसेंट, तो चार परसेंट बढ़ा दो सौ, तो हंड्रेड परसेंट अगर निकालेंगे, हंड्रेड परसेंट निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच दूनी पच्चीस दूना पचास, तो कितना आ जाएगा, पाँच हज़ार जनसंख्या आ जाएगी फीमेल की। फीमेल की जनसंख्या पाँच हज़ार आ जाएगी और टोटल जनसंख्या थी छः हज़ार, तो मेल की जनसंख्या कितनी आ जाएगी आप बता पाएंगे, कहेंगे थाउजेंड जनसंख्या थी मेल की। यही क्वेश्चन का आंसर है, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्लियर हो चुका है। ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन था और बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, इसको आप समझने की कोशिश करें। ऐसे क्वेश्चन टिपिकल क्वेश्चन होता है और पेपर में पूछे पूछ लिए गए आपके लिए। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आने वाला है। आपने ऐसे क्वेश्चंस किए भी हैं, लेकिन फिर भी मैंने अलग तरीके से डालने की कोशिश की है और इनको डायरेक्ट बताने की कोशिश करूँगा मैं।
एक कोई ये Venn diagram से आपको करनी चाहिए ऐसे, ठीक है, लॉजिकली बता रहा एक परीक्षा में मैथ में पैंसठ परसेंट परीक्षार्थी पास हुए हैं। मैथ में, मैथ में टोटल कितने हैं, सिक्सटी फाइव परसेंट पास हो गए। अभी मैं बिना Venn diagram के आपको डायरेक्ट बता दूंगा, ठीक है। और फिजिक्स में बता रखा है कितने, थर्टी परसेंट पास हुए, चलो। और इसमें जो दोनों में पास हुए हैं, ठीक है, फिजिक्स में फोर्टी एट परसेंट दिया दोस्त, फिजिक्स में फोर्टी एट परसेंट। अब कह रहा दोनों में जो पास हुए हैं वो थर्टी परसेंट है, यानी दोनों में यहीं पर आएंगे कि नहीं, थर्टी परसेंट आ गए। अच्छा, अगर जो दोनों में थर्टी हैं तो इसमें कितने होंगे ये आप बता पाएंगे? पैंसठ से तीस घटा देंगे केवल मैथ में, अगर वो केवल मैथ में कहा जाए तो पैंतीस परसेंट पास हुए केवल मैथ में। और केवल फिजिक्स में कितने होंगे तो अड़तालीस से तीस घटा देंगे, कितना आ जाएगा, अठारह आ जाएगा। इस बात को समझें। तो टोटल कितने पास हुए, तो ये प्लस ये प्लस ये, यानी आप इनको ऐड कर दीजिए, थर्टी फाइव प्लस थर्टी और प्लस अठारह, ठीक। तो आठ पाँच तेरह के तीन, तीन तीन छः सात एक आठ, एट्टी थ्री परसेंट टोटल पास हुए। तो फेल कितने हुए, टोटल हंड्रेड परसेंट होते हैं, हंड्रेड में से एट्टी थ्री आप सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो पाएंगे सत्रह परसेंट क्या हो गए, फेल हो गए दोनों सब्जेक्ट में। ऑप्शन नंबर कौन सा आ गया, फोर्थ आ गया। क्लियर हो गया कि नहीं? अच्छा, इसी को आप डायरेक्ट देखें, इसी को डायरेक्ट देखें। डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट आप ये समझें, अलग तरीके से सोचें, इसको समझें पहले, इसको ऐसे समझें कि यार इसमें जो हैं, इसमें जो हैं वो दोनों में, जो दोनों में पास हुए होंगे, मैथ में भी और फिजिक्स में भी, वही वाले तो आए हुए हैं, यानी इनको हम एक बार सब्ट्रैक्ट कर दें, दो बार इनमें ऐड कर लिए गए हैं ना ये, इनको एक बार हम क्या करें, सब्ट्रैक्ट कर दें, यानी पैंसठ परसेंट, सिक्सटी फाइव परसेंट और प्लस फोर्टी एट परसेंट, ठीक है। इसमें वो दोनों बार आ, दोनों आ चुके हैं, तो एक बार हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, लेकिन पहले इनको ऐड कर देंगे। आठ पाँच तेरह का तीन हासिल एक, छः चार दस एक ग्यारह। अब इसमें से हम क्या करेंगे, थर्टी परसेंट सब्ट्रैक्ट कर देंगे, क्योंकि ये थर्टी परसेंट दो बार काउंट हो गए हैं, तो तीन और यहाँ एट्टी थ्री, यानी एट्टी थ्री परसेंट दोनों में पास हुए हैं, तो फिर कितने होंगे, सौ से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फिर से सत्रह परसेंट आ जाएंगे। इसी पर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखें एक और क्वेश्चन मैंने बनाया है आपके लिए ताकि क्लियर हो जाए कॉन्सेप्ट। और एक परीक्षा में पैंतीस परसेंट गणित में फेल हुए, पच्चीस परसेंट अंग्रेजी में, फिर बता रहा दस परसेंट दोनों में फेल हुए, तो कितने परसेंट दोनों में पास हुए? तो ये दोनों में फेल हुए ना, देखो कितने परसेंट दोनों में पास हुए, तो ये दो बार काउंट हो गए कि नहीं? तो बताइए आप पैंतीस परसेंट और पच्चीस परसेंट कितना हो गया, जब जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, साठ परसेंट। साठ परसेंट इसमें क्या हुआ, दस परसेंट दोनों बार आ चुका तो दस सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो कितना बचेगा आपका पचास परसेंट। पचास परसेंट जो विद्यार्थी हैं वो दोनों में क्या हुए हैं, फेल हुए हैं, तो पास कितने हुए होंगे, तो पचास परसेंट ही दोनों में पास हुए। ऑप्शन नंबर बी क्लियर है, आपका क्वेश्चन का आंसर आ गया। इस तरीके से आपको इस क्वेश्चनों को करना चाहिए। ठीक है दोस्त, अगर वीडियो प्लीज़ पसंद आई है तो लाइक और सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों को भी शेयर करें। Thank you very much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।